Panipat की इसराना विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार Krishan Lal Panwar ने रोड शो निकालकर अपनी पूरी ताकत दिखा दी है। Krishan Lal Panwar ने कई गांवों का दौरा किया, जिसमें हजारों लोगों ने भाग लिया। ये काफिला बता रहा था कि इस बार इसराना हलके में Krishan Lal Panwar की हवा चल रही है। गांव की 36 बिरादरियों के लोगों ने फूल मालाओं से उनका स्वागत किया। गांव के लोगों ने कहा है कि Krishan Lal Panwar को भारी मतों से यहां से जिताकर भेजेंगे। इस बार इसराना क्षेत्र से कमल खिलाकर भारतीय जनता पार्टी की झोली में डालेंगे।
श्री Krishan Lal Panwar जी अब की बार विजयी होंगे इसराना हल्का से।
हमारे यहाँ तो इसराना में Krishan Lal Panwar जी का बहुत मोल है और ये नेता है ना जो बड़े सरल स्वभाव के नेता हैं और अब की बार तो है ना पब्लिक का एक तरफा रुझान है। अब की बार इनको बनाकर भेजेंगे यहाँ से।
एक नंबर का आदमी गाँव धन है जी, सबके काम आवे, छोटा हो चाहे बड़ा हो, कोई चला जाओ जी, 36 बिरादरी मत।
पब्लिक ने अब की बार बिल्कुल विश्वास जताएगी और मंत्री जी को यहाँ से एमएलए बना के हम भेजेंगे।
वहीं Krishan Lal Panwar ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि एक बार फिर मुझे केंद्रीय नेतृत्व और Haryana बीजेपी के तमाम नेताओं ने मुझ पर विश्वास जताया है और मैं आज आपके बीच में हूं। मैं आपको भी विश्वास दिलाता हूं कि इसराना क्षेत्र के विकास को लेकर कोई कोताही नहीं बरती जाएगी। जितना हो सकेगा उतना विकास कार्य हमारी Haryana सरकार करवाएगी। इसलिए आप सभी से मैं अनुरोध करने आया हूं कि आप अपने बच्चे, बेटे, भाई को आशीर्वाद दें और कमल खिलाकर भारतीय जनता पार्टी की झोली में डाल दें।
और जिस प्रकार से आपने सुताना गांव की 36 बरादरी का, युवाओं का, बुजुर्गों का आज उत्साह आपने देखा है, निश्चित तौर से आने वाली 5 तारीख को भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी कृष्ण पंवार को आशीर्वाद देंगे और बहुत भारी मतों से जिता कर ये विधानसभा भेजने का काम करेंगे। का हर मतदाता समझ चुका है, वो झूठ बोलकर राजनीति करता है, झूठ ज़्यादा लंबी चलती नहीं, सच्चाई चलती है। इसलिए सुताना गांव को हमने विश्वास दिलाया है, उनके आशीर्वाद से मैं दोबारा विधानसभा में जाऊंगा तो निश्चित तौर से सुताना गांव की जो मूलभूत सुविधाएं हैं, जैसे थर्मल से सुताना की सड़क है, उसका टेंडर हो चुका है, ये मौसम की वजह से रुका, जल्दी उसका काम शुरू हो जाएगा। हमारे बादड़ से सुताना की सड़क है, वो भी मंजूर है। इस तरह से जो भी प्रोजेक्ट हैं, चाहे गांव की चौपाल हैं, 4-5 चौपाल हैं, सबके टेंडर हो चुके हैं, मंजूर हो चुके हैं, सबका काम शुरू हो जाएगा।
ब्यूरो रिपोर्ट, Haryana Aaj.